Hello and welcome to Telly Talkies दोस्तों बिग बॉस सीजन 18 के घर के अंदर के नॉमिनेशंस पूरे हो चुके हैं और हमने आपको Telly Talkies पर सबसे पहले इस बात की जानकारी दे दी थी कि नॉमिनेशन की पावर फिर से सिर्फ और सिर्फ Vivian डीसेना के हाथ में होगी। और लीजिए, वो हो गया। बिग बॉस ने आर्काइव रूम में बुलाकर Vivian को न सिर्फ डाकिए की ड्रेस दी, बल्कि नॉमिनेशंस की पावर भी दे दी। लेकिन आप सबके जहन में सवाल ये होगा कि आखिर कौन कौन हुआ है इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए nominate. तो चलिए बताते हैं आपको, क्योंकि इस हफ्ते के नॉमिनेशंस हैं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, हम आपको बता दें कि यहाँ पर हर एक कंटेस्टेंट को अपने नाम की चिट्ठी देनी थी Vivian डीसेना को। Vivian जो कि घर का टाइम गॉड है, वो डिसाइड करेगा कि वो किस कंटेस्टेंट की चिट्ठी को एक्सेप्ट करेगा और किसकी चिट्ठी को रिजेक्ट करेगा। और ऐसे में यहाँ पर खेल गया Vivian डीसेना। जी हाँ, आपको बता दें कि करणवीर nominate करना चाहता था एलिस को, लेकिन नहीं होने दिया Vivian ने अपने ग्रुप में से किसी को भी nominate. जी हाँ, ईशा, एलिस, अविनाश तीनों सुरक्षित हैं। नॉमिनेटेड कौन-कौन है फिर? रजत दलाल नॉमिनेशंस में है। तो वहीं आपको बता दें कि कशिश भी नॉमिनेटेड है। यहाँ तक कि श्रुतिका भी नॉमिनेशंस में आ चुकी है। लेकिन दोस्तों, आगे के नाम सुन के तो आप हिल जाएंगे। वेल, हम आपको बता दें कि इस बार फिर से बग्गा सेव हो गया है। बग्गा nomination में नहीं गया है, यानी कि एक और हफ्ते आपको इस पागल बग्गे को घर में झेलना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, करणवीर को nominate कर दिया गया है। तो वहीं हम आपको ये भी बता दें कि घर के अंदर जो लोग nominate हुए हैं उसमें हैं श्रुतिका, कशिश, रजत, दिग्विजय और सारा। वेल, घर के अंदर जितने भी लोग nominate हुए हैं, अगर उनको देखा जाए तो इस बार का एलिमिनेशन सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होगा। क्या लगता है आपको, कौन होगा घर से एलिमिनेट या फिर बिग बॉस खेलेंगे इसमें कोई बड़ा खेल? वेल, आप अपनी राय हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।